सात समंदर दूर, इतनी दूर जाकर एक झंडा लहरा रहे हैं और खालिस्तानियों के बीच में अपने आप को शो कर रहे हैं कि मैं हिंदुस्तानी हूं और मैं इस हिंदू धर्म का एक योद्धा हूं। तो यह है vishal jood। विशाल के पहले एक बार आगे आए। तो आज आप पानीपत की पावन धरती पर पहुंचे हो, जो कि 1761 के युद्ध का बहुत बड़ा जीवंत उदाहरण है। यदि पानीपत ना हुआ होता तो आज भारत में तालिबान 1761 में ही हो चुका होता, क्योंकि वही तालिबानी जिन्होंने आज अपने खुद के देश में ही लोगों में मार काट मचा के रखी है। तो ये पानीपत के बारे में और इस युद्ध के बारे में आप लोगों को संदेश क्या देना चाहते हैं vishal jood?
देखिए, जैसे आ, आप लोग भी जानते हैं कि छत्रपति शिवाजी महाराज, जिनकी वजह से आज देश में एक देखा जाए तो मराठा साम्राज्य खड़ा हुआ है।
जी।
और अभी तक मतलब कि हमारे जैसे भाई मिलकर उनकी मतलब कि एक शौर्य दिवस यहाँ पे मना रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तो इस, इस बात को लेकर हम यहाँ पे आए हैं और वो हमें यहाँ पे आके बहुत अच्छा लगा और आप सभी लोगों का प्यार देख के और भी अच्छा लगा यहाँ पे।
जी। जी, ये तो बहुत उत-, उत्तम बात है, लेकिन एक बात और हम पूछना चाहते हैं विशाल जी से कि विशाल मेरे छोटे भाई, आप एक मिनट, एक मिनट, आ जाओ, आ जाओ, अभी चल रहा है। आज ऑस्ट्रेलिया की जेल में यातनाएं दी गई, तो आपका वहां आइडल कौन था? किस, कौन सा ऐसा योद्धा था जिसकी प्रेरणा से आप इतना अच्छा काम कर रहे थे? आपको तो पता था कि यहाँ पे 3 से 4 हजार खालिस्तानी हैं जो भारत के झंडे को लह-, जला रहे हैं, जिस झंडे के लिए आज तक 3 लाख फौजी शहीद हो गए। 1947 से आज तक 3 लाख नब्बे लाख, नब्बे, नब्बे हजार तो अकेले कश्मीर में शहीद हो गए और पूरे देश में मिलाए तो 3 लाख के करीब फौजी जो हमारी सरहदों की रक्षा करते हैं वो शहीद हो गए इस तिरंगे के लिए। और आपने उस तिरंगे के मान रखने के लिए 3-4 हजार खालिस्तानियों में, इसके पीछे आपका योद्धा आइडल कौन रहा है?
देखिए, आप लोगों को भी पता है कि हमारे जो आइडल है, योद्धा है, जो शिवाजी महाराज जी हैं, तो उन्हीं से मतलब कि हम, हम ही सबको प्रेरणा मिली है अपने देश, देशभक्ति की।
जी जी जी।
तो इस, उसी की वजह से आज आ, मतलब कि ये, ये सब हुआ और हम आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ।
जी, हमारे पास देने के लिए तो इसको भाई को कुछ है नहीं, लेकिन हम छत्रपति शिवाजी महाराज के मामले होने के नाते कुछ न कुछ अपनी तरफ से इनको भेंट देना चाहते हैं। और एक बार पहले माथा टेकिए, अपने उन पूर्वजों को, शहीदों को नमन कीजिए, उसके बाद आप हमारे सामने आइए ताकि हम अपनी तरफ से इस पूरे समाज की तरफ से और इन देशवासियों की तरफ से आपको कुछ स्मृति चिन्ह भेंट कर सकें।